क्या आपको पता है कि ये एक ऐसा अंब्रेला है जिसमें कोई कैनोपी नहीं है फिर भी ये आपको बारिश से बचाता है और इस इमेज में अगर आप इस काले पॉइंट को देखते हो तो एक चीज होती है जो कि आपको देखनी ही चाहिए इस वीडियो को पूरा जरूर स्टेर करो मैं काउंट डाउन करूंगा और फिर बताऊंगा रियल टाइम में कि क्या हो रहा एक्जाक्टली आप इस प्लस साइन को स्टेर करते रहना और कहीं भी और मत देखना एक दो तीन चार पांच छे आप ये नोटिस करोगे कि पूरा जो पेज है वो वाइट हो दिखने लगेंगे प्लस पॉइंट्स को कुछ सेकंड्स तक स्टेर करने के बाद ही वो गयव होता है फैक्ट नमर्ट 21 क्या आपको पता है कि केविन अपसोच नाम के एक फोटोग्राफर ने सिर्फ एक पोटाइटो के इमेज को ये एक फोटोग्राफ है जो कि इन्होंने क्लिक किया है और आप गेस करो कि इसका सेलिंग प्राइस कितना होगा मतलब जो फोटोग्राफर्स होते हैं उनका केरियर फोटो में होता है और ये फोटो को सेल करके और इसको लाइसेंस करके रोयल्टी और पैसा कमाते हैं तो ये कितने में बेचा गया होगा तो आप ये जानके चौक जाओगे कि सिंपल सा आलू का फोटो वन मिलियन डॉलर यानि करीब साथ करोड रुपए में बिका है और इसे एक बिजनसमेन ने खरीदा है क्योंकि उस बिजनसमेन को उसके अंदर एक आर्ट फील हुआ मतलब अफकॉर्स एक नॉर्मल इंसान कभी भी टिपिक ने खरीदा है और जो बिजनसमेन जिसने ये लिया है वो भी आर्ट को ही देख के लिया F.20 आपने अकसर देखा होगा कि शो़ूरूम जो होते हैं उसके उपर गाडियां लगी होती है तो क्या है कि शोरूम के उपर गाड़ी कैसे पहुंचती है तो आपने कभी सोचा है कि रोड से जब गाड़ी ट्रक्स में आती होगी और नई नई गाड़ियां उतरती होगी तो वो तो नीचे उतरेगी तो ये first floor, second floor ऐसे पर कैसे पहुंच जाती है तो असल में वो इन machines के जरिये होता है, इन plates पे सबसे पहले गाड़ियां चड़ती है and then उसे ऐसे उचा किया जाता है, unfold किया जाता है और first floor के level पे रखके showroom के अंदर रख दिया जाता है तो ये था one of those confusions जो कि बहुत लोगों को होता है, तो ऐसी गाड़ियों को इतने उपर showroom में रखा जाता है Fact number 19, क्या है कि जो ये leather bags होते हैं, वो तो आपको पता ही हुआ कि environment के लिए कितने खराब है तो Mexico के दो entrepreneurs मिलके एक ऐसा leather बनाए हैं, जो कि बिलकुल एक leather की तरह दिखता है, जैसे कि आप अपने screen पे देख पा रहे हो लेकिन ये literally cactus, जो कि ये रेगिस्तानों में पाए जाता है, इससे बनाया गया है और ये देख के लगता ही नहीं बिलकुल भी, कि ये, मतलब देखो इससे लग रहा है कि real leather है बट इन entrepreneurs ने cactus leaves से leather को बना डाला और इससे billions of animals जो कि मारे जाते हैं, वो बच जाएंगे starfish जो होते हैं, वो कुछ ऐसे दिखते हैं, बट क्या आपको पता है कि कभी-कभी कुछ starfish ऐसे दिखने लगते हैं तो ये starfish होते हुए भी ये ऐसे shape क्यों हो गए? तो असल में क्या होता है कि अगर समुंदर में आपको अगर ये starfish देखने मिला तो आप समझ जाना कि एक normal starfish का ही बच्चा है लेकिन ये birth defect के चलते ऐसा हुआ है जी हाँ जब starfish में birth defect होता है, तभी ये इस तरह square shaped में जन्म लेते हैं जो deer होते हैं, मतलब ये hiran, तो इनको जो world है न, वो हलका greenish देखता है इसका मतलब आप ये दोनों image को देखो, हमें ये दिखता है, tiger हमें normally ऐसा दिखता है लेकिन deer जो होते हैं, वो tiger को कुछ ऐसे देखते हैं और क्योंकि pain का हरा और ये हरा match हो जा रहा है इनका vision, तो ये देखी नहीं पाते हैं कि आसपास tiger है और यही कारण है कि इतने सारे dears को tigers खा जाते हैं, वो जल्दी tigers को detect नहीं कर पाते हैं मतलब nature का ऐसा system ही है, जिसके चलते हैं ये जो पूरा animal का system है, ये possible हो पाता है जो ये North Dakota जगा है, यहाँ पे 1966 में snowfall हुआ था, एंड इसे एक ऐसा snowfall माना जाता है, जिसको कभी भी forgotten नहीं किया जा सकता है ये world के सबसे बड़े snowfalls में से एक है, एंड आप इस image को देखो, ये इतना extreme है कि कुछ-कुछ top जगाहों पे, जो ये बिजली के लंबे-लंबे poles होते हैं, उसके top तक पूरा snow पहुँच गया है और जैसा कि आप इस image को देख रहे हो, ये image depict करता है उस snowfall के density को Fact No.15, जिस तरह bacteria और बाकी छोड़-छोड़ creatures हमारे आसपास पाए जाते हैं, वैसे एक hydrothermal warm होता है, जिसके बारे में scientist को कमी पता है, बट ये world के सबसे mysterious जीव में से एक है Main बात ये है कि ये deep sea यानि गहरे समुंदर में पाए जाता है, और ये normally तो आपको इसका shape नहीं दिखेगा, बट अगर आप इसको समुंदर के गहराई से निकाल कर microscope में देखोगे, तो ये आपको कुछ ऐसा दिखेगा, मतलब इसको देखो एक जैसे आँख होता है, मू होत Pack number 14, आपने The Matrix movie के बारे में तो जरूर सुना होगा, and Matrix movie में जो background में ये code चलते रहता है, ये इसके बारे में आप लोगों में से कुछ लोग जरूर आवेर होंगे, and असल में ये बहुत deep चीज है, इसे बहुत लोग समझते हैं कि ये programming को depict करता है, but ये असल में और कुछ न review में, इन्होंने अपने wife के Japanese cookbook से sushi का recipe निकाला, and ये असल में वो एक normal सा recipe है, but movie में ये इतना cool लगता है, ऐसे लगता है कि कुछ random digits and कुछ mysterious सा fall हो रहा है, Fact number 13, Brazil की एक 6 साल की लड़की है, and इसके बारे में कई articles आये हैं, जो कि आप अपने screen पे देख सकते हो, इसने एक बहुत ही amazing सा काम किया है, इसने 7 asteroids को discover किया है NASA के लिए, मतलब एक 7 साल की बच्ची, NASA के लिए 7 नए asteroids को telescope के थूँ खो जाया है, जो कि उस उमर में बहुत मु Fact number 12, सौधी अरेबिया में एक एरपोर्ट है, King Fade International Airport, और ये एक एरपोर्ट है, ठीक है, तो आप मुझे एक question का answer दो कि क्या कोई एरपोर्ट एक पूरे शहर से बड़ा हो सकता है, तो क्या हो अगर मैं बोलूं कि एक एरपोर्ट ऐसा है, जो कि पूरे मुंबई शहर से भी पूसिबल लगता है, बट ये true है, इस एरपोर्ट का एरिया जो है, वो 780 स्कॉर किलोमेटर से है, और मुंबई शहर का जो एरिया है, वो 603.4 स्कॉर किलोमेटर है, डाट्स गज़व, पैक नमर 11, ये एक अमेजिंग सा depiction है, और आप इसे देखो, जब आसमान में सुपर सुपरनोवा होता है, इसका मतलब जब किसी तारे की देथ होती है, तब वो explosion का scene, अगर हम किसी powerful telescope से देखें, या फिर अगर वो explosion कहीं सामने हुआ है, वो सुपरनोवा सामने हुआ है, तो उसे अगर हम लोग आखों से भी देखें, तो वो कुछ ऐसा दिखेगा, और जब एक cell का birth होता है, तब भी वो कुछ ऐसा दिखता है, और भी आप ऐसा comparison देखे होगे, कि दिमाग के जो neurons का map होता है, और जो universe का zoomed out map है, वो भी कुछ हद तक मिलता है, fact number 10, आपको तो पता ही होगा कि जो जानवर होते हैं, especially जो beautiful जानवर होते हैं, या फिर जिन से कुछ valuable ब वो एक pride की बात तो है ही, लेकिन ये concern भी है, क्योंकि आपको यकिन नहीं होगा कि अभी इस tiger का population जो है, वो सिर्फ और सिर्फ 30 रह गया है, मतलब सोचो किसी प्रजाती का population जो है, वो 30 है, जो कि बहुत ही कम है, तो इसलिए जो 30 बच्चे भी हैं, उनको अच्छे से preserve किया जा रहा है, ताकि उनके जो बच्चे हो, और उनके बच्चे से जो बच्चे हो, ऐसे कम से कम population जो है, वो at least zero ना हो, fact number 9, क्या आपको पताए कि जो नेचर ने हाथी, यानि एलिफेंट का जो स्केलेटल स्ट्रक्चर बनाया है, वो ऐसे बनाया है, मतलब वो वेट को कैरी कर ये नहीं मेंड है, इसका मतलब नेचर ने इस तरह नहीं बनाया है, कि आप उस पे वेट कैरी कर सको, और इसलिए हाथी कुछ सालों में ही डिफॉर्म हो जाते हैं, ड्यू टू ब्रोकेन बोन, जिनका बहुत ज़्यादा यूज किया आता है, बट अगर हम लोग घोडे को ले ले तो नेचर ने उसे इस तरह बनाया ही है, ताकि वो तेज भाग सके, लोड कैरी कर सके, बट ये उसके लिए टेक्निकली और नेचरीकली जो अगर उसे कहें तो नहीं बनाया गया है, एंड जो टूरिस्ट एंड ट्रैवल में जो ये देखते हो आप, यसे लोग उस लिए नहीं बनाया गया है, आपको पता है कि एक तरह का अंब्रेला होता है, जिसे कहते हैं एर अंब्रेला, एंड इसके उपर कोई उपर वाला पार्ट नहीं होता है, यानि कोई कैनोपी नहीं होता है, फिर भी ये आपको बारिश से बचाता है, पता है कैसे, एर फ्लो की नहीं आये, experimental phase पे हैं, बट कुछ दिनों बाद ये आपको common रूप में दिखेगा. fact number 7, क्या आपने कभी सुना है कि अक्सर लोग के कानों में cockroach या cockroach का बच्चा अंदर चला जाता है, ये असल में इसलिए होता है, इसका scientific कारण जानो, कि आपके कान के अंदर से जो smell आता है, भली हमारे लिए बहुत गंदा हो, लेकिन cockroach के लिए बिलकुल ये एक नशे की त जाते हैं, इसी के चलते, cockroaches जो है, वो लोग के कानों में घुच जाते हैं, साइंटिस्ट को यही पता चला है, कि आपका कान cockroaches के लिए हेवेन है, आपको पता है कि 19th century से स्री लंका में जो elephant का population है, वो 65% तक गिर गया है, ये एक बहुत ही बुरी बात हाथी का population, लेकिन इ एक ऐसा law है, जो कि आप यकीन ने करोगे, अगर आप स्री लंका में किसी हाथी को मारते हो, तो इसके लिए आपको मौत की सजा मिलती है, ये वहां का law है, ये serious law इसलिए बनाया गया था कि वहां का जो elephant population है, वो sustained हो पाए, तो अगर को elephant को intentionally kill करता है, तो उसको death face करना एक तरह का bat फिलिपिन्स में spot किया गया था, जो कि कुछ ऐसा दिख रहा था, और इसका जो wingspan है, वो 6 feet, 6 feet तक था, लोग सोचने लगे कि ये कौन सा bat है, तो असल में इतने बड़े-बड़े चमगादर भी होते हैं, जिसका जो wingspan हो 6 feet होता है, and इसे कहते है golden crowned flying fox, and इसके अभी 3 sub species को पाया गया है, 3, जिसमें से 1 extinct है, fact number 4, जो playing cards होते हैं, उसमें एक तरह के cards आते हैं, बहुत unique तरह के, जिसको matte black cards कहते हैं, and ये ऐसे card होते हैं, जो कि आपके सामने वाला जो है, वो इसको नहीं देख पाएगा कि आपके पास कौन सा card है, जब तक कोई उस card को सा समने से directly नहीं देखेगा, तब तक उसका real content समझ नहीं आएगा, मतलब अगर कोई side से देख रहा होगा उस card को, तब वो कुछ ऐसा दिखेगा black color का, and उसको समझ नहीं आएगा, उसको directly देखने पे दिखेगा, और अगर आप उसको कहीं भी किसी और angles से देख रहे हो, तो ब इतने सारे users की बात आती है, तो कोई और company को अगर ले लें, तो इतने count का जो company होता है, उसमें मतलब बहुत ज्यादा number of employees होते है, बटी बहुत एक amazing बात है, कि इतने famous app, WhatsApp, जिसके 2 billion users है, उसमें बस 50 employee काम करते है, और सब कुछ manage करते है, that is really amazing, fact number 2, Luke's lacquer, नाम का एक nail polish है, और इसका जो price tag है, वो 250K dollars है, यानि करीब 2 करोड रुपए, जी हाँ, ये एक छोटा सा अगर आप nail polish लोगे, तो आपको 2 करोड का payment करना होगा, और 2 करोड इसलिए, क्योंकि ये जो nail polish है, इसे अगर आप लगाओगे, तो आपके हाथों में जो ये glittering दिखेगा, ये कोई chemical या किसी effect के चलते नहीं, बलकि real diamonds के चलते होगा, ये Los Angeles में based, एक luxury jewelry designer है, जिसका नाम है as a tour, और इसी ने इस product को launch किया थो, Fact No.1, South Africa के एक politician थे, Shekede Pisto, एंड इनकी एक बहुत ही favorite car थी, 1980 की Mercedes, एंड ये एक normal, जो car को हम लोग पसंद करते हैं वैसी नहीं, बलकि एक बहुत ही दिल के करीब, एंड कुछ साल पहले, साल 2020 में इनकी मृत्तिय हुई थी, एंड तब उनका एक death wish था, मतलब ही अपने Mercedes को इतना पसंद करते थें, और इनको ये car इतना पसंद था, कि इनका ये ही इक्छा था, कि इनके मरने के बाद, इसी Mercedes के अंदर उनके लाश को रखके, इनका क्रिया किया जाए, एंड आखिर कार इनका ये ही wish पूरा किया गया, तो ये थे आज के facts, video collection and comment ज़रूर करना, और channel क Thank you so much for watching this video.